Debt, Equity, Asset, Investment अगर आप भी औरों की तरह हैं, तो ये चार शब्द सुनकर आप का भी सिर्फ दर्द करने लगता होगा और उनके बारे में सीखने में बिलकुल भी इंट्रेस्टेड नहीं होगे बद किस्मती से आप इन शब्दों से बच नहीं सकते और ना ही आप अपने फिनैंशल मुश्किलों से बच सकते हैं समय आ गया है कि आप आगे बढ़कर फाइनांस के बारे में पढ़े और सीखे पैसा तभी डरावना हो सकता है जब आप उसे डरावना समझे नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ R.J.R.U. और अज Pocket FM की ओडियो बुक समरी में हम आपके लिए लाए हैं मोनिका हलन की लिखी किताब Let's Talk Money You have worked hard for it, now make it work for you इस समरी में आप Simple Financial System के बारे में सीखेंगे आप सीखेंगे कि अपने पैसों का हिसाब रखना कितना आसान है और आप उपर गहे गए चार शब्दों का आसान मतलब समझेंगे ये माईने नहीं रखता कि आप कितनी महनत से कमाते हैं बलकि ये माईने रखता है कि आप अपने पैसों को खर्श करने के लिए कैसी योजना बनाते हैं मोनिका हलन उन गलतियों के बारे में विस्तार से बताती हैं जो हम आम तौर पर करते हैं और अपनी सभी समस्याओं का सरल समाधान देती हैं जल्दी अमीर बनने वाली मार्ग दर्शिका नहीं ये पुस्तक आपको सही निवेश या संपुरण बीमा के बारे में चिंतित रहने के बजाए अपने सपनों का जीवन जीने का बेहतर तरीका प्रदान करती है कई व्यक्तिगत वित्त पुस्तकों के विपरित लेट्स टॉक मनी विशेश रूप से आपके लिए भारतिय संदर्ब को ध्यान में रखते हुए लिखी गई है पैसों के बारे में बात करना या सोचना मुश्किल हो ऐसा ज़रूरी नहीं है हम अपना पैसा कमाने के लिए कड़ी महनत करते हैं लेकिन हम कितना भी कमाले पैसे की चुंता कभी दूर नहीं होती बिल, किराया, EMI, चिकितसा, छुट्टियां, बच्चों की शिक्षा और कहीं न कहीं इन सब के पीछे हमारी खुद की रेटायर्मेंट के लिए तैयार ना रहने का डर क्या ये अच्छा नहीं होगा? यदि हमारा पैसा हमारे लिए ठीक उसी तरह काम करे जैसे हम इसके लिए कड़ी महनत करते हैं क्या होगा अगर हमारे पास बेकार निवेश योजनाओं की पहचान करने के लिए एक सिद्ध प्रणाली है? क्या होगा अगर हम कल के लिए अपने पैसे से अधिक मूल्य प्राप्त करने के लिए एक सरल, परिशानी मुग, योजना में मोल रूप से लागू कर सके? और साथ ही साथ एक अच्छा जीवन भी प्राप्त कर सके? पैसों के बारे में बात करना या सोचना मुश्किल हो, ऐसा जरूरी नहीं है, तो आईए, सुनते हैं Let's Talk Money का सारामश और जानते हैं पैसों के बारे में